काट थाना चेत्र के चर्चित दर्मानांतरण मामले में सीजीम कोट के आदेश पर आज दोनों आरोपी भायों की जेल से रिहाई हो गई दोनों को 50-50 हजार के नीजी मुचलके पर रिहा किया गया है मुरदबाद मंडल के चर्चित लब जीहाद प्रकरंग में उस समय मोड आ गया था जब धर्मानतरण मामले की प्रिडिता पिंकी को बालिक बानते हुए सीजीम कोट ने नारे निकेतन से उसके ससुराल पक्ष को सोपने के आदेश दिये थे उसके बाद से प्रिडिता ने अधार पर छोड़ने के लिए कहा गया था खोट के आद एक पर दोनों भाईयों को आज जिल से रिया कड़ दिया गया जैल पेज जिया था आप आप अपनरे दिन माया था जो प्रिंकी है वो भी बाले गए आप लोगों अपनी मर्जी से शादी ती लेकिन पुलिस ने आपके खलाप मुकदमा दर्वानतरन का दर्ज किया तोनों भाईयों के और जैल पेज जिया था था जो आपको इसके त्रशी हो रही है रहा होते हुए पोड़ बहुत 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 तुशी है सर पुलिस चाहें गए जो खानून बना है जिसके तहत आपको जैल बेजा गया था इसका दूरुप्यों गवा अबिकाल्डर एक दूरुप्यों घ्रन गाना अजापड किस काम के दिया था तर्सकरतं आपकर जोड़ात किस काम की वह भूदी थि इस दोरान उनका tôi पात हो गया जैसा पिंकी ने बताया है तो कितना अफसोर सापका जो बच्चा था वो इस दुनिया ना आने से पहली जुगर बहुत अफसोर से सर बहुत ही जाए जाएंगे उन पुलिसवालों के खिलास इनों ने आपको धोटे आरोप में देर जाएंगे जाएंगे में थार हूं यहनु आपको थाने में टॉर्टर किये गयागे वहां कि करेंदघर कि करें मनें मुधनी वाल में कि धाउर के है शेति सदाव की यह मामला यह था यह कि थाना काड में लब जिहाद के विरूत एक तरफर्सम ध़िवा था और उस में लड़की की माने इसमें बढाइज कराई थी पुलिस ने इनवेस्टीकेट कर आए लड़कों को उसके लड़की के हजबन को और एक भाई को तुरांट ग्रफ्तां करें जल बहिए ने जब थेगा और बात में जब लड़की बख़ानमेंग के तू उसने अपने बियानरे दिए और वह लड़कों दोशादीस नहीं है मैं सवतंदर हो और अपनी मजिशादी करने के लिए कर सकती हुं और फिबाद में इस में इन्वेस्टिकेट हुआ पुलिस पर शाथ इन्वेस्टिगेट करा तो पुलिस ने कोई भी मुलब साश्चे उन लड़कों विरुद नहीं पाए इस अधार पे उन्होंने 169 की रिपोर्ट सीजेम कोड़ी पेश करी और सीजेम महदे ने उसको एसेप्ट करा एसेप्ट करने के बाद उन्हें पजा प